Hello everybody, कैसे हैं आप सब मैं प्रवीन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पे तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Swag Buck के बार में जैसा कि आप देख सकते हैं इस website को ये website claim करती है कि यहाँ पे आपको surveys वगरा मिल जाते हैं इसके लावा आप आपको कुछ काम होते हैं जो करने पड़ते हैं अगर आप उन सारे कामों को पूरा करते हैं तो ये website आपको पैसे दे देती है तो आज मैं आपको complete इस website पे लेके जाऊंगा किस तरीके से काम होता है वो बताऊंगा क्या सच में आप ऐसे earn कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं या कर सकते हैं तो कितने कर सकते हैं ऐसी complete information मैं आप लोगों को देने वाला हूँ साथ ही साथ मैं आपको अपनी earning भी दिखाऊंगा क्योंकि 3-4 दिन मैंने इस website पे काम किया है और मुझे क्या result आया है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ तो शुरू से लेके last तक इस वीडियो को देखते रहे हैं बट उससे पहले दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पे आयो हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन को प्रेस कर दो और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो ताकि ऐसे ही वीडियो इस फीचर में जब भी लेका हैं आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए तो बात कर रहे हैं दोस्तों स्वैक बग के बार में बहुत पुरानी वेबसाइट है बहुत सारे पैसे ये दे चुकी है लोगों को तो यहां पे सबसे पहले मैं आप लोगों को अपनी अर्डिंग जो है रिवील करना चाहता हूँ तो सबसे पहले यहां पे दोस्तों मैं ओर स्टेटस पर जाता हूँ order status पे जाके आप देखेंगे कि 50-50 dollars के 2 जो मैंने पैसे हैं वो अपने bank में ले लिये हैं यानि कि करीबन 100 dollar मैंने इस website से earn किये हैं वो भी करीबन 3-4 दिनों के अंदर 100 dollar का मतलब हो गया आपका करीबन 7,000 रुपे यह आप देख सकते हैं पेपल में 50 dollar जो है मेरे account में पहुँच चुका है और another 50 dollar जो है यह account में आने वाला है अब यहाँ पे दोस्तों किस तरीके से पैसे आपकी account में पहुँचते हैं यह देखिए जैसे यहाँ पे इस survey दिखा रहा है यहाँ पे अगर आप इस survey को पूरा करेंगे तो आपको 60 swag bug point मिलेंगे जितने ज्यादा swag bug point होंगे उसको आप redeem कर सकते हैं पैसो में इसके लावा और भी बहुत सारे options होते हैं जहाँ पे आप इन points को use कर सकते हैं तो वो मैं आपको आने वाले वीडियो में बताऊँगा यहाँ पे जितने भी टास्क होते हैं अगर मैं वो पूरा करता हूँ देख लिए मैं आप लोगे सामने कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए इसमें एक swag bug point मिलेगा अगर मैं इस task को पूरा कर लेता हूँ इसके लावा दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे आप लोगों को यहाँ पे टास्क दिये जाते हैं सर्वेज दिये जाते हैं कुछ ऐसे बड़े सर्वे भी होते हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा points मिल जाता है जैसे कि आप देख सकते हैं 60 swag buck point मिल जाता है तो basically आपको यहाँ पे इस website पे आके इन सारे कामों को करना है और आप यहाँ पे points कमा सकते हैं उसके बाद आप उन points को जो है आप अपने account में transfer कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों एक और चीज में आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को जो भी survey मिलेंगे वो बहुत छोटे नहीं होंगे करीबन एक survey complete करने में आपको 5 से 10-15 मिनट का वक्त लग सकता है क्योंकि बहुत सारे लोगों की यह complaint रहती है कि survey पूरा करने पर पैसे नहीं मिलते है ऐसा नहीं है पैसे मिलेंगे अगर आप काम करेंगे और यहाँ पे आपको ज़्यादता surveys मिल जाते हैं ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे survey नहीं मिलेंगे अब मैं आपको लेके चलता हूँ दोस्तो redeem में कि किस तरीके से आप जो swag points कमाएंगे उसको आप कैसे redeem कर सकते हैं और कैसे उसको पैसो में convert करके अपने bank account में transfer कर सकते हैं तो देखें यहाँ पे side में दोस्तो यहाँ पे redeem your sb यानि कि redeem your swag points, swag bug point जो है इसका एक option है तो redeem के option पे हमने click किया अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे बहुत सारे popular चीजे हैं जो buy कर सकते हैं जैसे अगर आपके पाद 500 swag points है तो आप यहाँ पे stream digital wallet का आप 5 dollar ले सकते हैं इसके लावा अगर आपके पास यहाँ 1000 swag points है तो यहाँ पे 10 dollar ले सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपको अपने पैसे PayPal में transfer करने है cash के तौर पे तो यहाँ पे आपके पास 700 swag points होने चाहिए आपको 5 dollar मिल जाएंगे अगर मैं चाहूं तो आपने यह 1500 swag points है इसको मैं transfer कर सकता हूँ पास dollar के उसमे PayPal के account पे यहाँ पे आप लोगों को अपना PayPal का account बनाना पड़ेगा PayPal का account बनाना बहुत simple है बट make sure जिस भी email ID से आप यहाँ पे swag bug पे register करते हैं उसी email ID पे same name पे आपका PayPal का account होना चाहिए PayPal का account बनाना बहुत simple है जाके सिर्फ आप आपको register करें register करने के बाद वहाँ पे approval में 4-5 दिन का समय लग सकता है तो उतना आपको PayPal पे अपना complete account बनने के लिए wait करना पड़ सकता है इसके अलावा हम देख सकते हैं अगर आपके बाद 950 swag points है तो आप यहाँ पे flip card का 500 रुपे का voucher ले सकते हैं इसके अलावा आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐसे आपको gift card मिल जाते हैं मैं आप लोगों को यही suggest करूँगा कि आप PayPal के through redeem करें ताकि आपका जो पैसा है directly आपके account में पहुँच जाए PayPal पे आप जब भी अपना account बनाएंगे तो account जब आपका approve हो जाएगा उसके बाद उसको आपको अपने account से link करना पड़ेगा तो इससे क्या होगा कि जब भी आपके PayPal account में कोई भी पैसा आएगा कोई भी amount आएगा जो की dollar की रूप में होगा उसको जो है PayPal directly आपके bank account में transfer कर देगी तो आप देख सकते हैं बहुत सारे यहां पर vouchers मिल सकते हैं तो आप अपने accordingly आपके जितने भी points होते हैं उसके accordingly जो है आप उन points को use कर सकते हैं तो यहां पर आप मैं आजाता हूँ Swagback की main website पर अब जो main question उठता है वो यह है कि इस website पर काम करके कितने पैसे अंके जा सकते हैं क्योंकि यहां पर आपको कोई investment करने की जुरत नहीं है सब कुछ without investment है सिर्फ आपके पास यूण आपका इस website पर account बना होना चाहिए और आप काम करना शुरू कर सकते हैं zero investment वाली मैं आपको यहां पर बात बता रहा हूँ तो यहां पर मैं अगर एक average लेता हूँ कि आप अकेले काम करने वाले हैं और आप जो है यूण चार से पास सर्वे पूरा कर लेते हैं तो on and average आप यहां पर तीस points के इसाब से भी मैं बता हूँ तो आप यहां पर 500 से 200 points कमा सकते हैं रोज एक गंटा काम करने के लिए मैं आपको कह रहा हूँ ज्यादा नहीं कह रहा हूँ अगर आप एक गंटा काम करते हैं 5-6 सर्वे प देखेंगे कि 2000 swag points से आप जो है 15 dollar PayPal पे ट्रांसफर कर सकते हैं अगर आपके पास करीबन 2000 dollar होते हैं क्योंकि 700 swag points का 5 dollar आपको मिल जाता है तो उसे साब से करीबन 200 points का जो होगा आपको 15 dollar मिल जाएगा 15 dollar का मतलब हो गया करीबन आप यहां पे 1000 रुपे या उससे थोड़ा कु 45,000 रुपे पराम से अंड कर सकते हैं without investment तो यह मैं दोस्तों उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो सिर्फ रोज एक गंटा ही देते हैं अगर आप 2 गंटा देते हैं तो हो सकता है आप ज्यादा कमा सके और अगर आपके घर में 3-4 जने हैं जो जिनको internet चलाना आता है जो आप ये काम करते हो तो महीने के 20-25,000 रुपे आप अपने हर महीने ले सकते हैं without investment ऐसा नहीं कहा रहा है कि यह मैं fraud बात बता रहा हूँ यह सारी चीजे possible है बट काम करना पड़ेगा जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे आपको survey जो है करीबन एक survey फिल करने में 10-15 मिंट का वक्त लग जाएगा बहुत लोग क्या होते हैं वो survey फिल नहीं करते हैं वो बीच में कुट कर जाते हैं वो सोचते हैं पैसे आएंगे नहीं आएंगे मैं ऐसा नहीं है पैसे आते हैं इसलिए मैं आपको यह बात बता रहा हूँ तो जो लोग without investment की चीजे खोज रहे हैं जि आप कैसे बनानी है तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के playlist section पर आए प्ले लिस सेक्शन पर आने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पर मैंने free android app बनाना आपको बताया है ब्लॉक कैसे बना सकते हैं उससे कैसे पैसे अंड कर सकते ह ड्रॉप शिपिंग क्या होती है वो कैसे करना होता वो चीज बताई है इसके अलवा बहुत सारे ऐसे वीडियो आपको मिल जाएंगे जो आपके लिए helpful हो सकते हैं अगर आप पैसे अंड करना चाहते हैं online बहुत सारे tutorials आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे तो आप लोगो फीड में आते हैं तो आप एक पैसा नहीं कमाएंगे इसकी गैरंटी में लेता हूँ और अगर आप सीख के चीजों को करना स्टार्ट करते हैं तो आपको पता होगा कि कहा पे कहा गलती हो रही है क्या चीज आपको सही करनी है और कैसे आपको काम करना है online पैसे अंड करना बहुत easy है अगर आपको काम आता है अगर आपको काम नहीं आता आप दूसरों को देख के आ जाएंगे कि यह बहुत आसान है ऐसा कर लूँगा वैसा कर लूँगा तो आप एक पैसा नहीं कमा पाएंगे यह गैरंटी है जितने भी लोग online काम करना शुरू करते हैं 90% से कुछ नया पहुचाने की कुछ नया बताने की वो पूरी हुई होगी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें वीडियो को शेर करें तो दोस्तों जल्द ही एगले वीडियो में मुलाकात होती है तब तक लिए जय हिंद जय भारत